हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप सभी अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साईफाई Study में। स्टूडेंट्स, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर लेकर यहाँ पे उपस्थित हुआ हूँ। यह जो पेपर है आपका 2023 का पेपर है, जिसका पेपर कोड आप देख सकते हैं आठ सौ पच्चीस ई एक्स, और यह पेपर आपके बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर प्रीवियस 10 से 12 साल तक के मॉडल पेपर को आप कर लेते हैं तो निश्चित ही रूप से आपको बोर्ड एग्जाम में 90 प्लस मार्क्स पाने से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि हर साल आपके प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं। और अगर 10 से 12 साल तक का आप रिपीट कर लेते हैं, अच्छी तरह प्रिपेयर कर लेते हैं, तो मैक्सिमम प्रश्न उसी में से आएंगे। ठीक है, इस बात की गारंटी है और निश्चित रूप से आप तब 90 प्लस मार्क्स आसानी से गेन कर सकते हैं। इस चैनल पे मैं आपको 2023 और 2023 और 24, ठीक है ना, इन दोनों सालों के सभी सेट्स को आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप पूरी तरह से तैयार कर लेते हैं 2023 और 24, यानी एक साल में 7 सेट, दोनों साल के पेपर को मिलाकर 14, यानी मिनिमम आपको 14 पेपर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप इन सभी पेपर को अच्छी तरह तैयार कर लेते हैं तो इस बात की गारंटी है बिल्कुल कि आप 90 प्लस मार्क्स आसानी से गेन कर जाएंगे। ठीक है ना, इस बात की गारंटी है, क्योंकि यह अनुभव भी कहता है हम लोगों का, और जो, जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं वो ऐसा परफॉर्म भी करते हैं जो अच्छी तरह प्रिपेयर करते हैं। ठीक है, तो आप, I hope कि आप मेरी बात को समझ गए होंगे और एक बार चैनल से जुड़ें और अपनी पढ़ाई को बेहतर बनाएं। ठीक है, आइए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नोट यहाँ पे दिया हुआ है कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं, यानी शुरू के जो 15 मिनट मिलते हैं उसमें आपको प्रश्न पढ़ना रहता है। फिर क्या दिया हुआ है, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। क्या है? सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। फिर इस प्रश्न पत्र के दो खंड, खंड अ तथा खंड ब हैं। खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं जिनके उत्तर ओ एम आर उत्तर पत्रक पर देने हैं। खंड अ के प्रत्येक प्रश्न का निर्देश पढ़कर केवल प्रदत्त ओ एम आर उत्तर पत्रक पर ही उत्तर दें। ठीक है ना, यानी जो खंड अ के बहुविकल्पी प्रश्न होंगे उनका आंसर आपको किस पे देना है, ओ एम आर पर देना है। ओ एम आर सीट पर उत्तर पत्रक पर उत्तर देने के पश्चात उसे नहीं काटें तथा इरेजर एवं व्हाइटनर का प्रयोग न करें। मतलब अगर आप आंसर दे देते हैं, किसी कारणवश आपको लगता है कि गलत है, तो आपको कट नहीं करना है, इरेजर और व्हाइटनर का प्रयोग नहीं करना है। आगे देखिए क्या निर्देश दिया गया है। प्रश्न के अंक उनके उसके सम्मुख अंकित है। ठीक है ना, सम्मुख मतलब उसके आगे जो है नंबर दिया हुआ है कि प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का है।
खंड ब में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न हैं। इस खंड में वर्णनात्मक फर्स्ट तथा वर्णनात्मक टू तथा मानचित्र संबंधी दो प्रश्न हैं। खंड ब में सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ ही करें, यानी सबको जो है एक सीक्वेंस में करें, लगातार करते जाएं। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए तथा अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न न आता हो उस पर समय नष्ट न कीजिए, ठीक है। यानी आपको पहले प्रश्न से चालू करना है, अंत तक करते जाना है। अगर किसी कारणवश कोई प्रश्न नहीं आता है तो ऐसा नहीं करना है कि उसी को लेकर बैठे ही रह जाएं। और दिए गए मानचित्र को उत्तर पुस्तिका में मजबूती से संलग्न करना आवश्यक है। मजबूती से संलग्न करना मतलब जो मानचित्र मिलेगा आपको भरने के लिए, तो उसको आपको अपना जो आपके आंसर शीट होगी, जो कॉपी होगी, उसमें खूब बढ़िया से आपको धागा मिलेगा, धागे से आपको खूब बढ़िया से बांध देना है ताकि वह उससे अलग ना हो जाए, ठीक है। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर अलग से प्रश्न नाइन ए तथा नाइन बी लिखने के लिए दिए गए हैं। दृष्टिबाधित मतलब जो अंधे विद्यार्थी हैं उनके मानचित्र कार्य के स्थान पर उन्हें जो है नाइन ए और नाइन बी लिखने के लिए दिए गए हैं, मतलब उनको केवल प्रश्न का उत्तर देना है, ठीक है। अब आइए यहाँ पे प्रश्नों को समझते हैं, एक एक प्रश्न को। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और एक एक पॉइंट को ध्यानपूर्वक समझिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए निर्देश क्या दिया हुआ है कि नीचे दिए गए प्रश्नों के प्रत्येक प्रश्न के चार उत्तर, चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर उसे वो एम आर उत्तर पत्रक पर चिन्हित करें, ठीक है। तो यह चीज़ें हम लोग ऊपर भी पढ़ चुके हैं। चलिए यहाँ पे प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया? ठीक है ना। प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया, यह आपसे प्रश्न कर रहा है। ऑप्शन फर्स्ट है विक्टर इमैनुएल द्वितीय, सेकंड ऑप्शन है जिउसेपे मेत्सनी, थर्ड ऑप्शन है काउंट काबूर काउर, फोर्थ ऑप्शन है जिउसेपे गैरीबाल्डी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न में क्या पूछा हुआ कि कौन नेता ऐसा है जिसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया, तो यहाँ पे यंग इटली बनाने वाले यहाँ पे विक्टर इमैनुएल द्वितीय हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित में से किसे 1871 में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया? फर्स्ट ऑप्शन है कैसर विलियम प्रथम, सेकेंड ऑप्शन है विलियम द्वितीय, थर्ड ऑप्शन है फ्रेड फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम और फोर्थ ऑप्शन ऑटो वान बिस्मार्क। अब यहाँ पे प्रश्न में पूछ रहा है कि जर्मनी का प्रथम सम्राट किसे घोषित किया गया था, तो जर्मनी का जो प्रथम सम्राट घोषित किया गया था स्टूडेंट्स, कैसर विलियम प्रथम को घोषित किया गया था। यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर होगा। I hope कि मेरी बात आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन है, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? फर्स्ट ऑप्शन है सीमित राजतंत्र, सेकंड ऑप्शन है असीमित राजतंत्र, थर्ड ऑप्शन है कुलीन तंत्र और फोर्थ ऑप्शन है लोकतंत्र। प्रश्न में क्या कह रहा है कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो देखिए सत्रह सौ नवासी में जो फ्रांस का जो शासन था वह असीमित राजतंत्र था। क्या था? असीमित राजतंत्र, यानी ऑप्शन नंबर ब आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार है, ब्रिटेन में कार्य, ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? ठीक है ना, ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? फर्स्ट ऑप्शन है जनसंख्या में वृद्धि, सेकेंड ऑप्शन है कृषि उत्पादों में अधिकता, थर्ड ऑप्शन है कार्न आयात पर नियंत्रण और फोर्थ ऑप्शन है उद्योगपतियों एवं शहरी लोगों का विरोध। तो देखिए ब्रिटेन में जो कार्न कानून था उसको समाप्त करने का मुख्य कारण यह था उद्योगपतियों एवं शहरी लोगों का विरोध, यानी ऑप्शन नंबर दो आपका राइट होगा। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है, यह आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पांच है, उन्नीस सौ चौवालीस में ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? फर्स्ट ऑप्शन है ब्रिटेन, सेकंड ऑप्शन है अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है फ्रांस और फोर्थ ऑप्शन है भारत। ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए बहुत सारे बच्चे ये सोचेंगे कि ब्रिटेन यहाँ पे ऑप्शन में भी है और यहाँ पे ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन, तो उसी को ट्रिक कर देंगे, गलत हो जाएगा आपका। ठीक है, जो ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन था वह अमेरिका में आयोजित किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर ब आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब। ठीक है, I hope कि एक से पांच तक के सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छह है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची में है? फर्स्ट ऑप्शन है प्रतिरक्षा, सेकंड ऑप्शन है कृषि, थर्ड ऑप्शन है शिक्षा और फोर्थ ऑप्शन है व्यापार। तो प्रश्न में क्या पूछा हुआ है कि कौन सा विषय संघ सूची में है, तो संघ सूची में आपका आता है इसमें से प्रतिरक्षा। क्या आता है? प्रतिरक्षा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ओ आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिरक्षा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात है, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है? फर्स्ट ऑप्शन है तमिल, सेकंड ऑप्शन है ईसाई, थर्ड ऑप्शन है सिंहली और फोर्थ ऑप्शन है मुस्लिम। तो श्रीलंका में जो बहुसंख्यक वर्ग है वह आपका सिंहली है। ठीक है, क्या है? सिंहली। ऑप्शन नंबर आपका सौ आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौ। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ है, निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है भारत, सेकंड ऑप्शन है बेल्जियम, थर्ड ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका और फोर्थ ऑप्शन है श्रीलंका। ठीक है, प्रश्न में क्या बोला हुआ है, कहाँ संघात्मक संघात्मक शासन नहीं है, नहीं है पूछा हुआ है, तो अपने भारत देश में जो है संघात्मक शासन नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ओ। ठीक है, महात्मा गांधी का विचार था, और ऑप्शन दे रहा है फर्स्ट, धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, फर्स्ट ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन है धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है। थर्ड ऑप्शन है धर्म और राजनीति अलग अलग हैं, और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो महात्मा गांधी का जो विचार था वह क्या था कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता है। ठीक है नहीं, ऑप्शन नंबर ओ आपका राइट आंसर हो जाएगा कि जो धर्म है उसको कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। प्रश्न नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है? प्रश्न में पूछ रहा है कि कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है। ठीक है, यहाँ पे देखिए फर्स्ट ऑप्शन है आपका पारदर्शी शासन, सेकंड ऑप्शन है वैध शासन, थर्ड ऑप्शन है उत्तरदायी शासन, और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे लोकतंत्र से संबंधित है, तो इसमें से यहाँ पे जो तीनों ऑप्शन है इसमें से कोई लोकतंत्र से संबंधित नहीं है, और यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर में दिया हुआ इनमें से कोई नहीं, तो यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर दो। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर ग्यारह है। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार सोपानी खेती की जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है हरियाणा, सेकंड ऑप्शन है पंजाब, थर्ड ऑप्शन है उत्तराखंड, और फोर्थ ऑप्शन है उत्तर प्रदेश के मैदान। देखिए जो सीढ़ीदार खेती होती है जहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र होते हैं उन उन्हीं जगहों पे होती है। तो पहाड़ी क्षेत्र जो है पाए जाते हैं उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सौ आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल है? यानी आपसे पूछ रहा है रबी की फसल इसमें से कौन सी है। देखिए जो फसल इस समय बोई जाती है, यानी नवंबर दिसंबर में जो फसल बोई जाती है वह रबी की फसल होती है। अब ऑप्शन चलिए, चावल, मोटे अनाज, चना और कपास। तो देखिए चावल आपका गर्मी के सीजन में बोया जाता है, मोटा अनाज भी उसी समय बोया जाता है। ठीक है, चना, चना आपका इस समय बोया जाता है, ठीक है ना, यानी नवंबर दिसंबर के महीने में। तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौ। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सौ आपका राइट आंसर हो जाएगा चना। अगला प्रश्न आपका क्या है, प्रश्न नंबर तेरह है, मोनाजाइट, मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है खनिज तेल, सेकंड ऑप्शन है यूरेनियम, थर्ड ऑप्शन है थोरियम और फोर्थ ऑप्शन है कोयला। मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है, यह आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो मोनाजाइट रेत होता है उसमें थोरियम खनिज पाया जाता है। कौन सा खनिज पाया जाता है? थोरियम। तो थोरियम यानी ऑप्शन नंबर सौ आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौ।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? फर्स्ट ऑप्शन है प्लास्टिक, सेकंड ऑप्शन है आपका मोटर गाड़ी, थर्ड ऑप्शन है सीमेंट और फोर्थ ऑप्शन है एल्युमिनियम। प्रश्न को सुनिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयोग, प्रयोग करता है, प्रयुक्त करता है या प्रयोग करता है? तो देखिए, प्लास्टिक तो चूना पत्थर का प्रयोग नहीं होता है, मोटर गाड़ी में भी नहीं होता, एल्युमिनियम में भी नहीं, सीमेंट में होता है, जो कि चूने पत्थर को कच्चे माल के रूप में उसका प्रयोग करता है। यानी ऑप्शन नंबर सौ आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सौ सीमेंट। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? प्रश्न को ध्यान से समझिएगा कि पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? फर्स्ट ऑप्शन है पाकिस्तान, सेकंड ऑप्शन है बांग्लादेश, थर्ड ऑप्शन है श्रीलंका और फोर्थ ऑप्शन है नेपाल। ठीक है, तो देखिए जो श्रीलंका है उसका जो है मानव विकास के लिहाज से जो स्थिति है वह भारत से बेहतर है, यानी ऑप्शन नंबर सौ आपका क्या हो जाएगा, राइट होगा, ऑप्शन नंबर सौ। ठीक है, ऑप्शन नंबर सौ। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है? फर्स्ट ऑप्शन है अभ्रक, सेकंड ऑप्शन है कोयला, थर्ड ऑप्शन है लौह अयस्क और फोर्थ ऑप्शन है चूना पत्थर। ठीक है ना, बोला हुआ है कि कौन सा खनिज धात्विक है यह आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सौ लौह अयस्क ये आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सौ लौह अयस्क। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रह है, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन डैश, यहाँ पे डैश डैश किया हुआ है, में सम्मिलित है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रारंभिक क्षेत्रक, सेकंड ऑप्शन है द्वितीयक क्षेत्रक, थर्ड ऑप्शन है तृतीयक क्षेत्रक और फोर्थ ऑप्शन है सूचना प्रौद्योगिक क्षेत्रक। ठीक है, प्रश्न नंबर सत्रह में अब आपसे क्या पूछ रहा है, देखिए प्राकृतिक प्रक्रिया में, प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित है, उत्पादन में सम्मिलित है तो वह है आपका प्रारंभिक क्षेत्रक। क्या है? प्रारंभिक क्षेत्रक, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर ओ आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठारह है, एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? तो देखिए लौह अयस्क, बॉक्साइट, कोयला और सोना। जो एंथ्रासाइट होता है वह कोयले का एक प्रकार होता है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा कोयला। ठीक है ना, कोयले से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सौ आपका राइट हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि एक से अट्ठारह तक के सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई? फर्स्ट ऑप्शन है 1960, सेकंड ऑप्शन है 1980, थर्ड ऑप्शन है 1970 और फोर्थ ऑप्शन है 1950। अब प्रश्न में क्या पूछ रहा है कि किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई? तो यहाँ पे जो बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना 1970 में की गई थी। कौन से ईयर में? 1970 में, यानी ऑप्शन नंबर 100 आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न और बहुविकल्पी का अंतिम प्रश्न देखते हैं स्टूडेंट्स। अंतिम प्रश्न आपका बहुविकल्पी का प्रश्न नंबर 20 है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है रोजगार की शर्तें, सेकंड ऑप्शन है आर्थिक गति की प्रकृति, थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे उद्यमों का के स्वामित्व और फोर्थ ऑप्शन है उद्यम में नियोजित श्रमिकों की संख्या। उद्यम मतलब जो परिश्रम आप कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का जो वर्गीकरण है वह उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर जो है निर्धारित किया जाता है, उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि 1 से 20 तक के सभी प्रश्नों को समझ गए होंगे। अब यहाँ से हम लोग खंड ब वर्णनात्मक प्रश्नों को देखने वाले हैं, ठीक है ना, वर्णनात्मक प्रश्नों को। चलिए वर्णनात्मक खंड ब यहाँ से चालू होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्णनात्मक प्रश्न, यानी आपको यहाँ से प्रश्नों को एक्सप्लेन करना है। तो प्रश्न नंबर 1 है, 18वीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई, दो कारण बताइए, ठीक है। अथवा 19वीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए किन्हीं दो प्रवाहों को स्पष्ट कीजिए। यहाँ पे देखिए यह प्रश्न, यह वाला जो ऊपर वाला प्रश्न है यह दो पार्ट में पूछा है। 18वीं शताब्दी के अंत में भारत का कपड़ा निर्यात से गिरावट क्यों आई, यह 2 मार्क्स का। फिर दो कारण बताइए, यह 2 मार्क्स का। यहाँ पे भी वैसे ही है, 19वीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए किन्हीं दो प्रवाहों को स्पष्ट कीजिए, यानी उन दोनों प्रवाहों को हेडिंग डालकर आपको एक्सप्लेन करना है, तो प्रत्येक 2 मार्क्स का होगा, ठीक है। तो आपको देखिए जो प्रश्न आपको अच्छी तरह आ रहा है उसी प्रश्न को आप करें। अगर आपको ऊपर वाला आ रहा है यह वाला तो उसको करें, अगर यह वाला आपको अच्छी तरह आ रहा है तो इस प्रश्न को करें। जो प्रश्न आपको बढ़िया से याद हो उसी को आप लिखें, ठीक है। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 2 है। प्रश्न नंबर 2 क्या है कि भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच थी, अथवा उसी प्रश्न को अब अगर अथवा में देगा तो कोई और प्रश्न देगा, तो अगला उसी के अथवा में क्या है कि भारत में केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता के बंटवारे की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो अब इन दोनों में से जो आपको आ रहा है उसको अच्छी तरह लिखना है। देखिए मैं आपको यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र दिखा रहा हूँ। अगर कोई प्रश्न का आंसर आपको नहीं मिल रहा है या किसी प्रश्न के आंसर में कठिनाई हो रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसका आंसर सहित आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए प्रश्न नंबर तीन है, एक संसाधन के रूप में मिट्टी के महत्व का उल्लेख करें तथा भारत में पाई जाने वाली किन्हीं दो प्रकार की मिट्टियों का वर्णन कीजिए। अथवा, अब इसके भी अथवा में प्रश्न, सभी के अथवा में है, देख लीजिए। इसके अथवा में है कि अभ्रक की उपयोगिता बताइए एवं भारत के, भारत में किन्हीं, इसके किन्हीं दो उत्पादक राज्यों का भी उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो यह प्रश्न चार मार्क्स के हैं। ठीक है, जो आपको अच्छी तरह याद है उसको आप खूब बढ़िया से सुंदर हैंडराइटिंग में लिखें। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार है, राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय में विभेद कीजिए। देशों की स्थिति की तुलना के लिए इनमें से कौन सी विधि बेहतर है? अथवा यहाँ पे विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं, विदेशी व्यापार को अनुकूल बनाने के लिए कोई दो सुझाव दीजिए। ठीक है, तो यह भी अथवा में है, जो भी आपको अच्छी तरह लर्न है उसको आप करेंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, अब यहाँ से सभी दीर्घोत्तरी प्रश्न है, वर्णनात्मक पार्ट टू। ठीक है, यहाँ पे सभी छः नंबर वाले प्रश्न हैं, ऊपर चार नंबर वाले थे, अब छः नंबर वाले हैं। यहाँ पे देखिए क्या प्रश्न पूछ रहा है आपसे कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए तीन सत्याग्रह आंदोलनों का विश्लेषण कीजिए। यानी यह आपका हिस्ट्री का प्रश्न है, इतिहास का। ठीक है, या अथवा में पूछ रहा है कि असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था, इस आंदोलन के किन्हीं दो कारणों की विवेचना कीजिए। देखिए दोनों प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, यानी यह वाला भी, यह सभी जो है वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है। ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है, निश्चित रूप से पूछता ही पूछता है। ठीक है, तो यहाँ पे इन दोनों प्रश्नों को आप अच्छी तरह तैयार करके जाएंगे, क्योंकि अक्सर इन प्रश्नों को रिपीट करता है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छः है, भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके कारण क्या हैं, इसको समाप्त करने के दो उपाय बताइए। अथवा प्रश्न में पूछता है कि भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव के तरीकों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो आपको अब इन दोनों में से देखिए अथवा में है, दोनों में से जो आपको अच्छी तरह या आ रहा है उसको, उसके बारे में आपको लिखना है। और प्रश्न देख सकते हैं यह छः नंबर का है, यहाँ पे देखिए यह चार प्लस दो का मतलब कि चार नंबर का यहाँ तक, और फिर इसके समाप्त होने के दो उपाय बताएंगे तो वह दो नंबर का, यानी टोटल सिक्स मार्क्स का यह प्रश्न है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर सात है, गन्ने की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए तथा भारत में इसके किन्हीं तीन उत्पादक राज्यों का भी उल्लेख कीजिए। यानी गन्ने की खेती के लिए कौन सी भौगोलिक परिस्थिति होगी उसके बारे में आपको बताना है, और भारत में किन्हीं तीन उत्पादक राज्यों का भी आपको उल्लेख करना है। अगला प्रश्न आपका इसी में अथवा में है कि भूक्षरण से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के लिए किन्हीं चार उपाय बताइए। और यह प्रश्न आप देख सकते हैं सिक्स मार्क्स का है। ठीक है, अगला प्रश्न आपका है प्रश्न नंबर यहाँ पे आठ, प्राथमिक तथा द्वितीयक क्षेत्रों की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों की विशेषताओं की विवेचना कीजिए, अथवा यहाँ पे देखिए अथवा हम पूछा हुआ है असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की समस्याओं की विवेचना कीजिए। ठीक है, तो यह भी आपका सिक्स मार्क्स का है। इन प्रश्नों को आपको अच्छी तरह प्रिपेयर करके जाना है। देखिए मैं आपको अभी अपने पीछे बताया कि लगभग आपको दो साल तक के सभी सेट्स को कराने वाले हैं, यानी टोटल चौदह मॉडल पेपर कराने वाले हैं। और अगर आप चौदह मॉडल पेपर आप कर लेते हैं तो निश्चित ही रूप से जो आपका 2025 का एग्जाम होगा वह प्रश्न उन्हीं मॉडल पेपर में से होगा, इस बात की गारंटी है कि आप देखेंगे जैसे दो तीन मॉडल पेपर आप तैयार कर लेंगे तो पीछे के ही प्रश्न रिपीट होने लगते हैं। ठीक है ना, तो आप जो है चैनल के साथ ज़रूर जुड़ें और चैनल पे अगर नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपके मैथ, साइंस, हिंदी सभी की वीडियो, सभी की मॉडल पेपर आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं लगातार। ठीक है, मैथ के इस चैनल पे चार से अधिक मॉडल पेपर यानी पांच मॉडल पेपर आपके हल कर दिए गए हैं, पूरा हल सहित हमने समझाया हुआ है। आपको केवल बहुविकल्पी नहीं, प्रत्येक प्रश्न को हल सहित समझाया हुआ है। चार आपके पूरे कंप्लीट हो गए, पांचवा का अभी हाफ पार्ट हुआ है, हाफ जो है आपको अगली वीडियो में मिलने वाला है। ठीक है, तो उन सभी मॉडल पेपर को एक बार जरूर देखें और उन सभी का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ठीक है, I hope कि आप मेरी बात को समझ गए होंगे। अब यहाँ पे देखिए अगला जो प्रश्न आपका है वह प्रश्न आपका मानचित्र संबंधी प्रश्न है। यहाँ पे मानचित्र संबंधी प्रश्न क्या है, प्रश्न नाइन ए तथा नाइन बी मानचित्र से संबंधित है। निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में यहाँ पे इस सिंबल या जो चिन्ह बनाया गया चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाइए। सही नाम सही अंकन के लिए एक बटे दो, एक बटे दो अंक निर्धारित है, यानी आधे आधे नंबर का है। ठीक है, चलिए अब पढ़ लेते हैं इसको। वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था। ठीक है ना, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि वह स्थान जहां पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था, तो जो राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन हुआ था वह कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में। तो देखिए आप आंसर लिखेंगे तो उसका एक बटे दो नंबर और उसको मानचित्र में दिखाएंगे तो उसका एक बटे दो नंबर होगा। ठीक है ना, जैसा कि प्रश्न में बोला हुआ है। ठीक, यहाँ पे सही नाम, नाम आप लिखेंगे तो एक बटे दो और फिर अंकन करेंगे जब आप मानचित्र में तो उसका एक बटे दो यानी टोटल एक नंबर का होगा। ठीक है, अगला प्रश्न, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा। ठीक है ना, नमक कानून तोड़ा यानी दांडी में जो है उन्होंने नमक कानून तोड़ा था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू का यानी नाइन के सेकंड का, ए के सेकंड का, वह दांडी होगा। ठीक है, अगला है कि वह स्थान वह स्थान जहां जलियांवाला बाग की घटना घटी। जलियांवाला बाग की जो घटना घटी थी वह कहाँ पे घटी थी आप जानते होंगे, अमृतसर में वह घटना हुई थी। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा अमृतसर। अब आपको मानचित्र में दिखाना है उसको। वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, तो जो किसान सत्याग्रह आंदोलन महात्मा गांधी का हुआ था वह खेड़ा नामक स्थान पर हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा खेड़ा। वह जिला जहाँ चौरी चौरा की घटना घटी, तो चौरी चौरा जो पड़ता है आपका गोरखपुर में पड़ता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा गोरखपुर। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर नाइन का बी देखते हैं। दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। यहाँ पे चिन्ह दिया हुआ है, उस चिन्ह से आपको दर्शाना है। उत्तर प्रदेश की राजधानी नगर और यह चिन्ह है द्वारा नाम सहित। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ पे है? लखनऊ है, और उसको इस चिन्ह सहित आपको दर्शाना है। अगला है आपका नर्मदा नदी पर बना एक बांध, यहाँ पे इसको इस सिंबल से दिखाना है। नर्मदा नदी पर जो बना है बांध, ठीक है ना, उसको इस चिन्ह द्वारा आपको दर्शाना है, यह जो चिन्ह है। तो नर्मदा नदी पर बना एक बांध चिन्ह द्वारा नाम सहित आपको बताना है। तो नाम तो हम आपको बता देते हैं, दर्शाना आपको मानचित्र में है। जो वहाँ पे नर्मदा नदी पर जो बांध बना हुआ है उसका नाम है सरदार सरोवर। क्या नाम है? सरदार सरोवर। अब उसको आपको मानचित्र में इस सिंबल द्वारा आपको प्रदर्शित करना है। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तीन है, दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी, यहाँ पे उसको चिन्ह द्वारा दिखाना है नाम सहित। ठीक है, प्रमुख नदी, तो देखिए जो दक्षिण भारत में जो प्रमुख नदी है वह कावेरी है। कौन है? कावेरी। अब कावेरी नदी को आपको इस चिन्ह द्वारा आपको दिखाना है। अगला प्रश्न है, भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य, भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य को चिन्ह द्वारा नाम सहित बताना है। तो भारत में जो जूट उत्पादक राज्य किसी एक बोला हुआ है ना, तो जूट उत्पादक राज्य में पश्चिम बंगाल का नाम आता है, तो पश्चिम बंगाल को आपको दिखाना है। फिर आपका यहाँ पे पांचवा है कि भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, जिसका यह चिन्ह है, द्वारा नाम सहित, ठीक है, तो इसका जो है भारत में परमाणु ऊर्जा जो केंद्र है वह कल्प कलपक्कम में है। कहाँ पे है? कलपक्कम में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा कलपक्कम हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रश्न में क्या दिया हुआ है, केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के विकल्प के रूप में। ठीक है, तो यहाँ पे यह जो प्रश्न है आपके नाइन ए और नाइन बी, यह आपके क्या है, दृष्टिबाधित यानी जो अंधे विद्यार्थी हैं उनके लिए है। ठीक है, तो यह आपको देखना है, इसको हम पढ़ नहीं रहे हैं, आप देखना चाहें देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपको देखना है तो आप इसको देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे वही प्रश्न आपका फिर से लिखा हुआ है, इसलिए हम पढ़ नहीं रहे हैं। वहाँ पे जो दृष्टिबाधित छात्र हैं उनको केवल उसका इसका आंसर लिखना होगा। सेम वही प्रश्न है जो ऊपर आपने अभी देखा है, तो इसलिए इसको हम पढ़ नहीं रहे हैं क्योंकि सेम प्रश्न है, बार बार उसको वही रिपीट किया हुआ है, तो पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, तो I hope कि इस मॉडल पेपर को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। पुनः एक बार रिपीट करते हैं, कि मैं इस चैनल पर आपको कम से कम चौदह मॉडल पेपर आपके साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आप सभी मॉडल पेपर को ध्यानपूर्वक कर लेते हैं तो निश्चित ही रूप से आप बोर्ड एग्जाम में 90 प्लस मार्क्स आसानी से गेन कर सकते हैं, इस बात की गारंटी है। इस चैनल पर मैथ, ठीक है ना, मैथ, साइंस, हिंदी, ठीक है, ये आपका सामाजिक विषय हो गया, ठीक है, सभी की वीडियो यानी लगभग सभी सब्जेक्ट की वीडियो आपको मिल रही है। मॉडल पेपर आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। अगर किसी एक आध सब्जेक्ट का भी नहीं चालू हुआ है तो बहुत जल्दी ही उसके भी पेपर आपके साथ शेयर किए जाएंगे। आप सभी पेपर को ध्यानपूर्वक तैयार कर लें। अगर किसी प्रश्न के आंसर में आपको प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके कमेंट का आंसर दूंगा। और वहाँ पे अगर किसी प्रश्न का आंसर नहीं मिल रहा है तो मैं उसकी वीडियो जो है आपके लिए प्रोवाइड करूँगा। I hope कि आप मेरी बात को अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए लगातार मेहनत कर रहा हूं। तो थोड़ा सा आपका भी फर्ज बनता है कि आप थोड़ा सा चैनल को सपोर्ट करें, ठीक है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।